जय जोहार, नमस्कार। Dainik Chhattisgarh चैनल देख रहे हैं आप और छत्तीसगढ़ प्रदेश की आज की सभी प्रमुख बड़ी खबरों को एक एक करके हम आपको विस्तार से बताएंगे। इससे पहले अगर आप छत्तीसगढ़ प्रदेश के हैं, छत्तीसगढ़ समाचार ठीक इसी प्रकार रोजाना देखना चाहते हैं तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिया है, जिसे दबाकर इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। शुरुआत सबसे पहली बड़ी खबर के साथ करते हैं। शीतलहर की चपेट में छत्तीसगढ़ के कई संभाग आ चुके हैं। न्यूनतम तापमान में लगातार गिरावट की वजह से कड़ाके की ठंड भी पड़ रही है। दरअसल पश्चिमी विक्षोभ के कारण पिछले दिनों संभाग में हुई बारिश और ओलावृष्टि की वजह से अब मौसम जो है ठंडा हो गया है। इसके बाद से मौसम साफ होते ही पूरे संभाग में शीतलहर शुरू हो गई है। न्यूनतम तापमान में भी लगातार गिरावट हो रही है, तो वही हवा की दिशा बदलने की वजह से पूरे दिन ठिठुरन बन रही है और धीरे धीरे यह जो ठिठुरन है शीतलहर की स्थिति बना रही है। अगर मैं बात करूँ तो कोहरा धीरे धीरे हटना शुरू होता है। ऐसे में सूर्य के दर्शन होने के बाद ही ठंड से कुछ राहत मिल पाती है। अगर मैं बात करूं तो सुबह से ही घना कोहरा छाया रहता है। ऐसे में बात करें संभाग में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। सरगुजा संभाग की अगर मैं बात करूं तो मौसम वैज्ञानिक एम एम भट्ट के मुताबिक उत्तरी छत्तीसगढ़ के ऊपरी हवा के साथ साथ सतह की हवा की दिशा अब दक्षिणी से बदलकर पश्चिम उत्तर पश्चिम हो रही है और लगातार हवा की दिशा बदलने की वजह से ही तापमान में गिरावट हो रही है। ऐसे में बात करें तो लोगों की सेहत पर भी इसका असर पड़ रहा है। सर्द और गर्म मौसम के बाद शुरू हुई कड़ाके की ठंड का असर सेहत पर भी पड़ने लगा है और बच्चों पर इसका खासा असर देखा जा रहा है। ठंड लगने से बीमार बच्चे पड़ रहे हैं। एकाएक ठंड बढ़ जाने की वजह से सर्दी, खांसी और बुखार जैसी मौसमी बीमारियों ने लोगों को अपनी चपेट में लेना शुरू कर दिया है। और अब बात करते हैं बीते चौबीस घंटे के दौरान छत्तीसगढ़ में कोरोना के ताज़ा आंकड़ों के बारे में। तो छत्तीसगढ़ में बीते चौबीस घंटे में मिले हैं कोरोना के पाँच हज़ार छह सौ चौदह नए मरीज, नौ संक्रमितों ने तोड़ा है दम बीते चौबीस घंटे के दौरान। दरअसल बात करें छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से कोरोना संक्रमण बहुत ही तेजी से पांव पसार चुका है और ऐसे में प्रदेश में बीते चौबीस घंटे की बात करें तो पाँच हज़ार छह सौ चौदह नए केसेस मिले हैं। इसके अलावा मैं ये भी बात करूँ तो जो नौ मरीज हैं इनकी उपचार के दौरान मौत हो गई है। जारी मेडिकल के बुलेटिन के अनुसार चौबीस घंटे में ये जो आंकड़े हैं बता रहे हैं कि रायपुर में चौदह सौ निन्यानवे, दुर्ग में सात सौ चौंतीस, रायगढ़ में पाँच सौ अट्ठाईस, राजनांदगांव में तीन सौ तेरह, कोरबा में तीन सौ आठ और बिलासपुर में तीन सौ सात, जांजगीर चांपा में तीन सौ सात समेत अन्य जो जिले हैं उनके आप ताज़ा आंकड़े इस वक्त आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ऑनलाइन पेपर मोड एक बार फिर से शुरू हो चुका है। पांचवें और सातवें सेमेस्टर के छात्र भी घर से लिखेंगे पेपर और इसकी समीक्षा होने जा रही है। आगामी सेमेस्टर परीक्षा में प्रथम व तृतीय वर्ष के साथ साथ पांचवें, सातवें और नौवें सेमेस्टर की परीक्षा भी ऑनलाइन होने जा रही है। कोरोना संक्रमण को लेकर के उच्च शिक्षा विभाग ने प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा ऑनलाइन या ब्लेंडेड मोड में कराने के निर्देश दे दिए, लेकिन पाँचवें, सातवें और नौवें सेमेस्टर को लेकर के कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं हुआ था और इस वजह से न सिर्फ छात्र बल्कि विश्वविद्यालय के अफसर भी इस परीक्षा के आयोजन को लेकर परेशान हैं। विश्वविद्यालय प्रबंधन से अब इसकी समीक्षा होगी। अफसरों का कहना है कि सेमेस्टर परीक्षा में एकरूपता जरूरी है और इसीलिए पाँचवें, सातवें और नौवें सेमेस्टर का भी पेपर ऑनलाइन मोड में कराया जाएगा। इन्हें भी घर से पेपर लिखने का अवसर दिया जाएगा और इसके लिए भी जल्द गाइडलाइन जारी किए जाएंगे। इसके अलावा विश्वविद्यालय में M A, M com, M S C के दो वर्षीय पाठ्यक्रम के अलावा L L B, B B A जैसे तीन वर्षीय पाठ्यक्रम भी हैं और इसके अलावा बी ए एल एल बी और सेंटर फॉर बेसिक साइंस में पंच वर्षीय कोर्स है और सभी की पढ़ाई सेमेस्टर प्रणाली के तहत है। और कोरोना के कारण उच्च शिक्षा विभाग से निर्देश जारी किए गए हैं। परीक्षा संबंधी यह निर्देश दो वर्षीय पाठ्यक्रम के लिए उपयुक्त है क्योंकि इनमें चार सेमेस्टर है, लेकिन तीन व पंच वर्षीय पाठ्यक्रम के छात्रों को परेशानियां हैं और इसीलिए रविशंकर विश्वविद्यालय ने सेमेस्टर एग्जाम को लेकर कुछ दिन पहले समय सारणी जारी की थी। सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट का सिविल वर्क लगभग पूरा हो चला है। टेस्टिंग इसी माह से शुरू होगी, फिर साफ होने लगेगा नालों का पानी। दरअसल बात करें ढाई सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा की लागत से खारून नदी के किनारे तीन जगहों पर तैयार हो रहे सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट्स की टेस्टिंग इस महीने शुरू हो जाएगी। सबसे पहले निमोरा गांव में तैयार हो रहे नब्बे एम एल डी यानी कि मिलियन लीटर डेली के प्लांट की टेस्टिंग शुरू होने जा रही है। और आपको ये भी बता दें कि इसका सिविल वर्क लगभग पूरा हो चला है। जनवरी के अंत तक टेस्टिंग भी शुरू हो जाएगी। फरवरी में कारागांव में बन रहे पैंतीस एम एल डी के और साथ ही साथ मार्च में चंदनीडीह के लगभग पचहत्तर एम एल डी प्लांट की टेस्टिंग शुरू हो जाएगी। तीनों प्लांट की टेस्टिंग अप्रैल तक पूरी हो जाएगी और उसके बाद गंदे पानी को साफ करने वाले तीनों प्लांट एक साथ काम करने लगेंगे। केंद्र सरकार की अमृत मिशन योजना के तहत खारून को साफ करने के लिए नदी के किनारे तीन गांवों में एस टी पी यानी कि सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाने की योजना दो हज़ार अठारह में शुरू की गई। दो हज़ार बीस तक इसे पूरा हो जाना था, लेकिन इसी दौरान कोरोना की वजह से काम में साल भर की देरी हो गई और इस वजह से यह जो काम है एक साल पीछे हट गया। एक अच्छी खबर आ रही है, छत्तीसगढ़ के हर्बल्स ब्रांड अब इंटरनेशनल मार्केट में जा गए हैं। ऐसे में नौ माह में लगभग चार करोड़ चौंतीस लाख रुपए की बिक्री हो गई है। छत्तीसगढ़ के हर्बल उत्पाद का व्यापार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच गया है। साल दो हज़ार इक्कीस बाईस के पहले नौ महीने में ही लगभग छत्तीसगढ़ हर्बल्स ब्रांड नेम से बेचे जा रहे उत्पाद से लगभग चार करोड़ चौंतीस लाख रुपए के उत्पादों की बिक्री हो गई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में वनवासियों को लघु वनोपजों और वनौषधियों के संग्रहण, प्रसंस्करण और मार्केटिंग के जरिए रोजगार और आय के साधन उपलब्ध कराने में काम में अच्छी सफलता मिल रही है। आदिवासियों, महिला स्व सहायता समूह और वनवासियों द्वारा तैयार किए जाने वाले हर्बल उत्पादों को अच्छा बाजार उपलब्ध कराने के लिए सभी जिलों में तीस संजीवनी केंद्र प्रारंभ किए गए हैं। बताया गया है कि छत्तीसगढ़ हर्बल्स छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ की एक इकाई है। संघ बावन लघु वनोपज खरीदता है और डेढ़ सौ से अधिक मूल्यवर्धित उत्पादों का उत्पादन कर रहा है। छत्तीसगढ़ हर्बल्स के उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा देने के लिए एक निजी फर्म को तैयार काम पर रखने के लिए नए क्षेत्र खुले हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के कोविड उन्नीस वर्किंग समूह ने यहां पर संकेत जारी कर दिए हैं कि छत्तीसगढ़ में बारह से चौदह साल के दस लाख बच्चों को मार्च माह से टीका लगने वाला है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच राहत की खबर ये आ रही है कि राज्य में मार्च से दो जो बारह से चौदह साल के बच्चे हैं इनको कोरोना के टीके लगने की शुरुआत हो सकती है। प्रदेश में इस श्रेणी के लगभग दस लाख बच्चे होने का अनुमान है। वहीं देश में इस आयु वर्ग के तकरीबन सात करोड़ पचास लाख किशोर हैं। उनमें सभी बच्चों को टीकाकरण जो है किया जाएगा। अभी फिलहाल पंद्रह से सत्रह साल के सोलह लाख उनतालीस हजार बच्चों को कोरोना का टीका लगाया जा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के कोविड उन्नीस वर्किंग समूह यानी कि N T A ji I के अध्यक्ष डॉक्टर नरेंद्र अरोड़ा ने इसके संकेत दिए हैं। कहा है कि मार्च में बारह से चौदह साल के बच्चों का टीकाकरण शुरू कर दिया जाएगा और इसके बाद से प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग हरकत में आ गया है और इसे लेकर के स्वास्थ्य विभाग के टीकाकरण अभियान से जुड़े अफसरों की अहम बैठक मंगलवार को होने जा रही है और इसी पर यहां पर चर्चा होने जा रही है। प्रदेश में पंद्रह से सत्रह साल की श्रेणी में अब तक नौ लाख से अधिक बच्चे के टीके लगाए जा चुके हैं। बीते दिन हमने आपको एक न्यूज़ बताया था जिसमें दो सौ दो पदों पर भर्ती होनी प्रस्तावित बताई जा रही थी स्वास्थ्य विभाग में और इसी को लेकर के खबर है कि दो सौ दो पदों पर भर्ती के लिए लगभग दो हज़ार लोग पहुंच पड़े, टूट पड़े बेरोजगार और फॉर्म के लिए छीना झपटी हो गई। सी एम एच ओ के दफ्तर के बाहर लंबी कतार लग गई। दरअसल यहां पर बता दें कोई किसी को धक्का दे रहा था तो किसी को बाइक पार्क करने की जगह नहीं मिली। छोटे बच्चों के साथ साथ आई महिलाएं भीड़ देख करके हड़बड़ा गई थी। फॉर्म हासिल करना किसी के लिए जंग जीतने से कम नहीं था। जब कर्मचारी आवेदन का फॉर्म लेकर आए तो भीड़ टूट पड़ी। लोगों ने कर्मचारियों के हाथ से फॉर्म छीनना शुरू कर दिया। कुछ फॉर्म फट भी गए और भीड़ में गुस्साए लोगों ने एक दूसरे के साथ झूमा झटकी भी। जहां तक नजर आती सिर्फ भीड़ ही भीड़ दिखी, जिसमें हर कोई अब बस आगे जाकर काउंटर तक पहुंचने के लिए कुछ भी करने को तैयार था। ये हालात जो है बीते दिन रायपुर के चीफ मेडिकल ऑफिसर यानी कि सी एम एच ओ के दफ्तर के सामने थे। दरअसल ये भीड़ बेरोजगार युवक और युवतियों की थी। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी के कार्यालय में दो सौ दो अस्थायी पदों पर मेडिकल और नॉन मेडिकल स्टाफ की भर्ती की जा रही है और इस प्रक्रिया का पहला दिन था। इंटरव्यू के लिए बेरोजगारों की भीड़ टूट पड़ी। दो हज़ार से ज्यादा की संख्या में लोग यहां पर पहुंच गए थे। दोनों टीके लगवा चुके लोगों के लिए अक्सर अगले सप्ताह पीक जो है सामने आ सकता है। छत्तीसगढ़ में कमजोर इम्यूनिटी वाले ही फरवरी में सबसे ज्यादा बीमार होंगे। दरअसल बात करें कोरोना की तीसरी लहर जिस तेजी से बढ़ रही है उसी रफ्तार से खत्म भी हो जाएगी। भारतीय विज्ञान संस्थान यानी कि आई I S C और भारतीय सांख्यिकी संस्थान यानी कि I S I के विशेषज्ञों ने एक गणितीय मॉडल के आधार पर इसकी भविष्यवाणी की है। इसके मुताबिक छत्तीसगढ़ में कोरोना के दोनों टीके लगा चुके लोगों के लिए तीसरी लहर पीक जनवरी के आखिरी सप्ताह से शुरू हो जाएगी और यहाँ पर ये जो असर है वो दिखने जा रहा है। इसके अलावा सबसे कमजोर इम्यूनिटी वाले लोगों के लिए तीसरी लहर का पीक फरवरी के पहले दूसरे सप्ताह में आएगा। विशेषज्ञों ने पिछली बार हो चुके कोरोना संक्रमण, टीकाकरण और कम प्रतिरोधक क्षमता वाले लोगों को नए वेरिएंट के प्रति संवेदनशीलता के अलग मानदंड बनाए हैं। इसको तीस फीसद, सात फीसद और सौ फीसद संवेदनशील लोगों की श्रेणी में रखा गया है। इस गणितीय ग्राफ के मुताबिक यह तीसरी लहर पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो चुकी थी और इसकी शुरुआत इस मॉडल के प्रस्तावित ग्राफ से तेज हुई है। अगले पाँच दिनों में यह थोड़ा कम हुआ, बीस मरीज प्रतिदिन पर आया और उसके बाद एक बार फिर से तेजी से बढ़ा। पच्चीस दिसंबर तक मरीजों की संख्या डेढ़ सौ के पार पहुंची और अभी रोजाना मिल रहे केस और इस मॉडल में प्रस्तावित केस से थोड़े ही अधिक हैं, यानी कि जो इनका अनुमान लगाया गया था विशेषज्ञों के द्वारा वो बिल्कुल सटीक साबित हो रहा है। छत्तीसगढ़ से चलने वाली उन्नीस ट्रेनें रद्द की जा चुकी हैं। कनेक्टिविटी कार्य के चलते तेईस से लेकर के इकतीस जनवरी तक ट्रेनों के रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया गया है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान का सफर अब मुश्किल होने जा रहा है। छत्तीसगढ़ से मध्य प्रदेश के भोपाल, रीवा या फिर उत्तर प्रदेश के कानपुर, प्रयागराज और राजस्थान, दिल्ली, ओडिशा या फिर गुजरात जाने वाले यात्रियों का सफर थोड़ा मुश्किल भरा हो गया है। Bilaspu मंडल के निगौरा, जैतहरी, छुल्हा सेक्शन में तीसरी लाइन की कनेक्टिविटी के चलते ट्रेनों का परिचालन प्रभावित रहेगा। इसके चलते रेलवे ने तेरह जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी तक उन्नीस ट्रेनें निरस्त कर दी हैं। रेलवे प्रशासन की ओर से कहा गया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम जल्द ही पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके चलते इन ट्रेनों को रद्द करने का निर्णय लिया गया है। इस काम के पूरा होते ही ट्रेनों के जो स्पीड है वो बाकायदा फिर से वापस आ सकती है। आंगनबाड़ी सुपरवाइजर भर्ती की परीक्षा जल्द ही होने जा रही है। लगभग आज से तीन चार दिन बाद यह जो परीक्षा है होने जा रही है और इसी की परीक्षा पर असमंजस की स्थिति बन गई है। वेबसाइट का हेल्पलाइन नंबर भी बंद बता रहा है और कोरोना पॉजिटिव आखिरकार कैसे पेपर देंगे, ये सवाल भी लगातार उभर कर आ रहा है। महिला एवं बाल विकास विभाग में सुपरवाइजर की भर्ती के लिए आगामी तेईस जनवरी को लिखित परीक्षा होनी है और इस परीक्षा के लिए तमाम तैयारियां व्यावसायिक परीक्षा मंडल ने लगभग पूरी कर ली हैं। लेकिन हैरानी इस बात की है कि कोविड नाइन्टीन को लेकर अभी भी व्यवस्थाएं अधूरी हैं। दरअसल सौ पदों के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को परीक्षा का अवसर दिया जा रहा है। इन सौ पदों पर भर्ती के लिए पूरे प्रदेश से तकरीबन दो लाख से भी ज़्यादा आवेदन भरे जाने की सूचना है। ये दो लाख अभ्यर्थी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं जो इन दिनों घर घर जाकर कुपोषित बच्चों को रेडी टू ईट बांट रही है। इन्हीं में से कई आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के कोरोना टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आने की भी जानकारी मिल रही है और वह परीक्षा के लिए फॉर्म भर चुकी है, लेकिन उन्हें प्रवेश पत्र भी व्यापम की वेबसाइट से जरिए मिल चुके हैं। लेकिन वे इस असमंजस की स्थिति में है कि पॉजिटिव होने के बाद उनकी परीक्षा निर्धारित केंद्रों में होगी या फिर ऑनलाइन होगी, इसको लेकर के अब भी असमंजस की स्थिति नजर आ रही है।
एन आर डी ए यानी कि न्यू रायपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी की बदहाली पर विपक्ष हमलावर सामने आ रहा है। रमन सिंह ने कहा कि आज बैंक एन आर डी ए की संपत्ति पर कब्जा ले रहा है, कल छत्तीसगढ़ महतारी भी गिरवी हो जाएंगी। दरअसल नवा रायपुर विकास प्राधिकरण यानी कि एन आर डी ए की बदहाली पर विपक्ष ने सरकार को घेर लिया है। हमले की कमान भाजपा नेताओं ने संभाली है। तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने मंगलवार को लिखा कि आज बैंक नवा रायपुर की संपत्तियों पर कब्जा ले रहा है, कल छत्तीसगढ़ महतारी भी गिरवी हो जाएंगी। डॉक्टर रमन सिंह ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से लिखा कि ये है गर्त में जाता कांग्रेस का छत्तीसगढ़ मॉडल। आज कर्ज न चुकाने पर बैंक नवा रायपुर की सरकारी संपत्तियों को कब्जे में ले रहा है। कल सरकार के आर्थिक कुप्रबंधन और कर्ज लो घी पियो की आदत से विधानसभा मंत्रालय चौक चौराहों के साथ साथ छत्तीसगढ़ महतारी गिरवी हो जाएंगी। पूर्व मंत्री कुरूद विधायक अजय चंद्राकर ने हमारी टीम से खबर साझा करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ की आर्थिक स्थिति इन तीन वर्षों में इतनी खराब हो गई है कि उसे देखकर ऐसा लगता है कि कहीं कांग्रेसी पूरे छत्तीसगढ़ को ही गिरवी मत रख दे, जैसे श्रीलंका के एक बंदरगाह पर कर्ज के कारण चीन ने कब्जा कर लिया है। ये सभी बातें भाजपा ने कही हुई हैं। और अब अंतिम बड़ी खबर की ओर बढ़े, जहां पर पेस्टिसाइड से मर रही हैं मधुमक्खियां, शहद उत्पादन भी लगातार घट रहा है। मधुमक्खी पालन के लिए बांटे गए बक्से कबाड़ में तब्दील हो रहे हैं और जो मधुमक्खियां हैं वो वापस लौट नहीं रही हैं। दरअसल अपनी खूबसूरती के लिए मशहूर जशपुर जिले के पहाड़ी इलाकों में पेस्टिसाइड का जहर घुलता जा रहा है। आलू, मिर्च, रामतिल, टाउ सहित अन्य फसलों की व्यावसायिक खेती के लिए किसान भारी मात्रा में कीटनाशक सहित अन्य रसायनों का उपयोग कर रहे हैं और इससे पहाड़ी इलाकों की मधुमक्खियों की संख्या तेजी से घट रही है। आलम यह है कि शहद उत्पादन के लिए पेटी से छोड़ी जा रही मधुमक्खियां भी वापस लौटकर पेटी तक नहीं पहुंच पा रही हैं। पेटी से निकलकर मधुमक्खियां फूलों पर बैठते ही दम तोड़ दे रही हैं और इससे शहद उत्पादन पर असर देखा जा रहा है। वन विभाग, उद्यान विभाग और खादी एवं ग्रामोद्योग विभाग द्वारा मधुमक्खी पालन के लिए पेटियां बांटी गई हैं। इसके अलावा प्रसंस्करण केंद्र की भी स्थापना की गई है। इसका मकसद था कि शहद उत्पादन से जुड़े किसान यहाँ लाकर अपना शहद बेचे और विभाग द्वारा इसे प्रोसेसिंग कर पैकेजिंग कर बाजार में उतारा जाए। पर बीते दो साल से शहर के प्रसंस्करण केंद्र में गांव से शहर ही आ नहीं पा रहे हैं और इस वजह से शहद का उत्पादन भी नहीं हो पा रहा है। दोस्तों, आज की खबरों का सिलसिला बस यहीं तक का था। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो के नीचे लाइक बटन है जिसे दबाकर इस वीडियो को आपको बहुत ही छोटा सा लाइक कर देना है। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन भी दिया है जिसे दबाकर इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। साथ ही साथ घंटी को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी आपको सेलेक्ट करके रख लेना है ताकि प्रतिदिन की महत्वपूर्ण खबरें, छत्तीसगढ़ के समाचार बिना किसी रुकावट रोजाना हम आप तक पहुंचा सकें। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।